Hi, this is NH Green and today we are going to learn Panorama Part 2 Bihar Board English Class 10th Chapter 2 Me and the Ecology Bit. सबसे पहले me and the ecology bit का यानी टाइटल का अर्थ समझते हैं। मैं और मेरा इकोलॉजी कार्य। इकोलॉजी वर्ड का मतलब होता है study of the relationship between living thing and environment, यानी एक ऐसा अध्ययन जिसमें हम सजीव वस्तुओं का पर्यावरण के साथ संबंध का अध्ययन करते हैं, उसे इकोलॉजी हम कहते हैं। इकोलॉजी को हिंदी में वैसे पारिस्थितिकी कहते हैं, लेकिन ये और टफ हो जाता है, इकोलॉजी से भी टफ हो जाता है, इसलिए हम ज़्यादातर इस्तेमाल जो इसमें करेंगे वो इकोलॉजी करेंगे। और बीट नाउन है जिसका अर्थ कार्य, अ पार्ट ऑफ समथिंग, यानी किसी भी चीज़ का एक पार्ट यानी कार्य। मैं और मेरा इकोलॉजी कार्य, और ये पूरा चैप्टर जो है इसी पे बेस्ड है। जॉन लैक्सिस प्रेजेंट लेसन, ये पाठ जो है, ये लेसन जॉन लैक्सिस के द्वारा लिखी गई है। और पहले सेंटेंस में जॉन लैक्सिस प्रेजेंट लेसन, यहाँ पे एपोस्ट्रोफ एस का इस्तेमाल हुआ है जो पोजीशन को बताता है, जिसका अर्थ का होता है, अधिकार को बताना। जॉन लैक्सिस का प्रेजेंट, प्रेजेंट को हम प्रेजेंट प्रेजेंट की तरह नहीं पढ़ेंगे, प्रेजेंट यहाँ एडजेक्टिव की तरह इस्तेमाल हुआ है जो लेसन के पहले है, जिसका है, जिसका अर्थ है वर्तमान, एग्जिस्टिंग, हैपनिंग नाउ, जो अभी चल रहा हो, जो वर्तमान हो। Lesson part me and the ecology bit. Brings out, bring out को हमने लास्ट टाइम देखा था। ब्रिंग आउट का मतलब होता है मेक आउट, प्रकाशित करना, प्रकाश में लाना। How the issue of preserving environment, किस तरह एक इशू है, मुद्दा है, प्रिजर्विंग, प्रिजर्व से बना, प्रिजर्व वर्ब है और प्रिजर्व का मतलब होता है कीप फ्रॉम बीइंग डैमेज, किसी भी चीज़ को संरक्षित करना ताकि वह खराब ना हो। और यहाँ पे प्रिजर्व में I N G लगाकर हमने इसे जो है एडजेक्टिव बनाया। जब वर्ब में I N G लगाकर हम एडजेक्टिव की तरह इस्तेमाल करते हैं तो उसे हम पार्टिसिपल कहते हैं, और ये यहाँ पे प्रेजेंट पार्टिसिपल की तरह इस्तेमाल हुआ है। Environment that means surrounding. And saving ecology, और इकोलॉजी को बचाना, सेव करना इज एवरीबॉडीज कंसर्न, प्रत्येक व्यक्ति की जो है चिंता का विषय है। कंसर्न मीन्स मामला, चिंता होना, एंड डिफिकल्ट टू सॉल्व, और कठिन है इसको सॉल्व करना, सुलझाना।
जॉन लेक्सियो वर्तमान पाठ me and the ecology bit में प्रकाशित करते हैं किस तरह वातावरण को संरक्षित करना एक मुद्दा है और इकोलॉजी को बचाना ये हर किसी का मामला है, लेकिन यह कठिन है इसको सुलझाना। Preaching about ecology is easy. यहाँ पे हम प्रीच, प्रीच से प्रीचिंग बना, प्रीच वर्ब है जिसका अर्थ होता है उपदेश देना। To tell people about a particular thing specially religion, लोगों को बताना, लेकिन स्पेशली रिलीजन के लिए होता है, लेकिन यहाँ पे जो इस्तेमाल हुआ है ये इकोलॉजी के लिए हुआ था। इकोलॉजी के लिए प्रीच करना, प्रीच से प्रीचर नाउन बना जिसका अर्थ उपदेशक होता है, और प्रीचिंग जो है वर्ब में जब आईएनजी लगाकर हम नाउन की तरह उसका इस्तेमाल करें, पहले हमने किस तरह इस्तेमाल किया था एडजेक्टिव की तरह, तो पार्टिसिपल, प्रेजेंट पार्टिसिपल की तरह आ, काम में हमने लिया था उसे। अब यहाँ हम नाउन की तरह उसका इस्तेमाल कर रहे हैं, सब्जेक्ट की तरह इस्तेमाल कर रहे हैं, तो उसे हम जिरंड कहते हैं। तो प्रीचिंग अबाउट ECOLOGY, ECOLOGY के बारे में उपदेश करना, उपदेश इज इजी, बहुत आसान है, बट इट इज़ डिफिकल्ट, लेकिन यह बहुत कठिन है to abide by. Abide by again यहाँ फ्रेजल वर्ब है, और अबाइड का बाई का मतलब होता है पालन करना, कैरी आउट और put up with. The rules of ecology, ecology के नियम को प्रिजर्वेशन, इकोलॉजी के संरक्षण के नियम को, नियम का पालन करना जो है यह कठिन है। कहना आसान है, उपदेश देना आसान है, हम सब उपदेश देते हैं, लेकिन कोई जो है इसे संरक्षित नहीं करना चाहता है। यहाँ पे तीन स्लोगन्स हैं जो स्टार्ट होता है चैप्टर, यहाँ पे पिक्चर आप देखें तो तीन स्लोगन्स है। एक सेव अर्थ, पृथ्वी को बचाना है, पृथ्वी बचाओ, सेव ट्री, पेड़ को बचाओ, सेव वाटर, पानी को बचाओ। तो यहाँ ME AND ECOLOGY BIT हमने इस इस टाइटल को समझा। और इसकी अगर थीम की बात करें, यानी पूरे स्टोरी को अगर एक लाइन में हम कहें कि ये स्टोरी किस चीज़ पे बेस्ड है, उसे हम थीम कहते हैं। तो इसका जो थीम है वो है कि प्रीचिंग यानी उपदेश देना किस तरह आसान है और उस चीज़ को पालन करना कितना कठिन है, यानी मैं और मेरा इकोलॉजी कार्य, ये इसका थीम है और ये स्टोरी पूरी जो है इसी पे बेस्ड है। अब चलते हैं हम नेक्स्ट पैराग्राफ। इस पैराग्राफ को शुरू करने से पहले एक चीज़ जो मेरे दिमाग में आ रही है, एक मैंने स्टोरी पढ़ी थी, लेकिन उसे मैं सिर्फ एक लाइन में ही बता रहा हूँ ताकि ये आपको ज़्यादा अच्छे तरीके से समझ में आ जाए। और एक व्यक्ति होता है और उसका एक कार से एक्सीडेंट होता है, और एक्सीडेंट होते ही वो चिल्लाता है, आजकल कैसे लोग कार चलाते हैं, इन्हें कार चलाना भी नहीं आता, ये दसवीं बार है जो मैं एक्सीडेंट होने से बचा।
तो इससे आपको पता लगता है गलती किसकी है। तो वही जो है इस चैप्टर के अंदर हम देखेंगे कि हम उपदेश दे रहे हैं, क्या हमारे अंदर वो गलती है या नहीं है। एक राइटर हैं, वो कोट करते हैं, वो एक कोटेशन लिखते हैं, वो कोटेशन मुझे एग्जैक्टली याद नहीं है, लेकिन उसमें होता है अगर everybody cleans his door step, अपने घर का जो है डोर स्टेप, सीढ़ी को साफ करे और उसके करीब के जगहों को साफ करे, then then the whole world will be cleaned. पूरा जो वर्ल्ड है वो पूरी तरह से क्लीन हो जाएगा, साफ हो जाएगा। लेकिन हम खुद घर को साफ नहीं करते और पूरे देश या विश्व को साफ करने की बात करते हैं। अब हम शुरू करते हैं ये paragraph. Sure it is hard to get people to work for ecology. निश्चित रूप से यह बहुत कठिन है to get people to work, लोगों को काम पे लगाना फॉर ECOLOGY, ECOLOGY के लिए। यह बहुत ही डिफ़िकल्ट है, बहुत ही मुश्किल है कि ECOLOGY के हित में लोगों को काम कराना बहुत कठिन है। एवरीबडी is in favour, जिसको भी देखो वो इसके फेवर में है, फेवर ऑफ इट, इसके फेवर में है, बट नो बडी, लेकिन कोई नहीं चाहता, wants to do anything about it, और कोई भी इसके बारे में कुछ नहीं करना चाहता। नो बडी, नो बडी प्रोनाउन है और इसे हम इनडेफिनिट प्रोनाउन कहते हैं, यह निश्चित नहीं है। एट लीस्ट, कम से कम, I am doing something, मैं कुछ कर रहा हूँ। गोइंग अराउंड, अगल बगल जा रहा हूँ, आसपास जा रहा हूँ, टेलिंग पीपल, लोगों को बता रहा हूँ, व्हाट दे शुड डू, उन्हें क्या करना चाहिए। But all I get is a lot of back talk, लेकिन मैं जो पाता हूँ, मैं जो जो सब पाता हूँ, is a lot of back talk. यहाँ बैक टॉक को समझते हैं क्योंकि बैक टॉक में बहुत कंफ्यूजन होता है। बैक टॉक जो है एक नाउन है और इसका अर्थ ये होता है a way of answering that show no respect for for somebody in authority. यानी आप किसी काम को कर रहे हैं और किसी दूसरे का रवैया ऐसे हो या वो ऐसा जवाब दे कि आपको ऐसा लगे कि आप उस पोजीशन पे जो हैं आपको कुछ रेस्पेक्ट नहीं मिल रहा, रेस्पेक्ट नहीं दिखा रहा है। यानी ये लोगों को उपदेश दे रहा है, लोगों को बता रहा है, लेकिन लोगों को, लोगों का जो रेस्पेक्ट है इसके प्रति बिल्कुल नहीं है। तो बैक टॉक का मतलब ये हुआ कि जो भी मैं करता हूँ लेकिन जो भी मैं पाता हूँ वो एक सिर्फ बैक टॉक ही होता है। I have this paper route, मेरे पास ये कागज का एक मार्ग है, नक्शा है। माय फादर हैड वन, मेरे पिताजी के पास एक था। व्हेन ही वॉज किड, जब वह बच्चे थे। सो ही मेड मी, इसलिए उन्होंने बनाया, made me get one last year, last year मेरे लिए एक उन्होंने बना दिया ताकि उस मार्ग से मैं लोगों तक पहुंच सकूं। Between it and my homework, इसके यानी पेपर रूट के, एंड माय होमवर्क, मेरे गृह कार्य में आई हार्डली हैव टाइम, मेरे पास शायद ही समय निकल पाता है playing ball and stuff. Ball यानी क्रिकेट बॉल खेलना या स्टफ किसी अन्य तरह का खेल खेलना, किसी और अन्य तरह का गेम खेलना। आई हार्डली, यहाँ पे हार्ड से हार्डली बना। हार्ड जो है आपका हार्ड एडजेक्टिव की तरह भी इस्तेमाल होता है, एडवर्ब की तरह भी इस्तेमाल होता है, लेकिन हार्डली जो है ये एडवर्ब की तरह इस्तेमाल होता है। और जब हम एडवर्ब के बारे में पढ़ेंगे तो ये एडवर्ब ऑफ फ्रीक्वेंसी है और इनका इस्तेमाल जस्ट सब्जेक्ट के बाद होता है। जैसे हार्डली हो गया, ऑलवेज हो गया, नेवर हो गया, ये जस्ट सब्जेक्ट के बाद आते हैं। तो आई हार्डली हैव टाइम, शायद ही मेरे पास समय है, शायद ही, बिल्कुल नहीं, किसी भी खेल को खेलने के लिए, चाहे वो क्रिकेट हो चाहे वो कोई अन्य खेल हो। सम डेज, कुछ दिन तो ऐसा होता है, I get in only a few inning, मैं हल्का सा या कुछ ही पारी जो है वो पाता हूँ, कुछ ही पारी मुझे मिलती है, इनिंग्स मीन्स पारी। बट एनी हाउ, लेकिन किसी तरह, ऑन सैटरडेज, सैटरडेज के दिन, शनिवार के दिन, व्हेन आई कलेक्ट, जब मैं जमा करता हूँ, संग्रह करता हूँ, I put in a good work for ecology, मैं खुद को पुट इन डालता हूँ एक अच्छे काम में इकोलॉजी के लिए। लाइक लास्ट सैटरडे, अब हम लास्ट सैटरडे की बात करें, अंतिम सैटरडे की मॉर्निंग की बात करें, Saturday morning, it was a good collecting day, यह बहुत ही अच्छे संग्रह का दिन था। It has just turned spring, वो, वो क्यों था? क्योंकि जस्ट अभी जो है स्प्रिंग टर्न हुआ है, यानी आया है, टर्न मीन्स आना यहाँ पे हुआ, स्प्रिंग जस्ट अभी टर्न मुड़ के आया है, माने आया है। And a lot of people were outside, और बहुत से लोग जो थे वो बाहर थे। देखिए पहला यहाँ पे जो है आपका, आ, हम यहाँ पे कहें तो पैराडॉक्स ही कह सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे जो जमा कर रहा है वो ये कह रहा है कि लास्ट सैटरडे सबसे अच्छा रहा। लास्ट सैटरडे मॉर्निंग क्यों अच्छा रहा? क्योंकि स्प्रिंग सीजन जो है वो शुरू हो चुका है और स्प्रिंग सीजन शुरू होने की वजह से बहुत से लोग जो हैं वो घर पे नहीं थे, घर के बाहर थे। तो अगर कोई कचरा संग्रह करे और उसके लिए अच्छी बात हो कि कोई आ, सारे लोग ना हो और वो संग्रह ना कर पाए तो उसके लिए खुशी की बात हो। तो आप सोच सकते हैं कि इनका जो है इकोलॉजी जो वर्क है वो किस तरह का वर्क है, वो किस तरह का वर्क अंजाम दे रहे हैं, किस तरह का वर्क कर रहे हैं कि उनको खुशी हो रही है। लास्ट सैटरडे वो बहुत खुश हैं क्योंकि लोग वहाँ नहीं मौजूद हैं और जिसकी वजह से उनको ज़्यादा संग्रह नहीं करना पड़ रहा है। यहाँ पे जो कलेक्ट है, कलेक्ट यहाँ पे दो सेंस देता है। एक तो वो जो उपदेश देते हैं या जो संग्रह करते हैं, जो कचरा संग्रह करते हैं या गार्बेज संग्रह संग्रह करते हैं या फिल्थ गंदगी को जो संग्रह करके कलेक्ट करते हैं, एक ये चीज़ जमा करना, और कलेक्ट यहाँ पे पैसा भी लेना, इन सब का कार्य को करने के लिए वो थोड़ा सा पैसा भी लेते हैं और लोगों को उपदेश भी देते हैं, अवेयर भी करते हैं। और अवेयर कैसे करते हैं? खुद अपने लाइफ में उसका इम्प्लीमेंटेशन नहीं है, एग्जीक्यूशन नहीं है, जो हम ये देखते हुए चलेंगे।
I went to Mister Williams house, मैं मिस्टर विलियम के घर गया। वेंट गो का दूसरा फॉर्म वेंट है और इसका इस्तेमाल सिंपल पास्ट टेंस में होता है। Again apostrophe S, apostrophe S जो है पोजीशन को बताता है का, Mister Williams house, Mister William के घर। एज यूजुअल, हमेशा की तरह। ही ट्राई टू प्रिटेंड, उन्होंने कोशिश की बहाना बनाने की, प्रिटेंड मीन्स बहाना बनाना, feign. He is not home, वह घर पर नहीं है। बट आई सी हिम, लेकिन मैं उन्हें देखता हूँ, burning leaves in the back yard, घर के पीछे के अहाते में पत्तियाँ जलाते हुए। Back yard, yard of the back side, घर के बैक साइड का एरिया, यार्ड। जैसे the children were playing in the yard at the front of the school, यानी बच्चे जो हैं स्कूल के सामने के अहाते में, एरिया में खेल रहे थे। सो ही is stuck, stuck जो है एडजेक्टिव है और यह स्टिक से बना हुआ है। स्टिक का मतलब चिपकना, जैसे फेवी स्टिक। अनेबल टू मूव, तो वो जो है बिल्कुल अनेबल टू मूव हो गए, चिपक गए, रुक गए। ही पेज मी, मुझे देते हैं, पे करते हैं। एंड I tell him, मैं उन्हें कहता हूँ, मैं उनसे कहता हूँ, you shouldn't burn those leaves, आपको वे पत्तियाँ नहीं जलानी चाहिए थी। It is bad for air, यह हवा के लिए नुकसानदेह है। बैड ECOLOGY, और ये ECOLOGY पे बुरा असर करेगा, ये बैड ECOLOGY करेगा। You should make a compost pile like we do, आपको वैसे कंपोस्ट पाइल करना चाहिए जैसा हम करते हैं। कंपोस्ट जो है, कंपोस्ट का मतलब होता है mixture of decayed plant, food etcetera that can be added to soil to help plant grow. यानी मिश्रण है जिसमें पत्तियां खराब हो चुकी हों, डिके हो चुकी हों, भोजन डिके हो चुके हैं। इस, इसको हम करते कैसे हैं, गड्ढा खोदकर उसके अंदर डाल देते हैं और उसके ऊपर मिट्टी डालते हैं और यह खाद की तरह बाद में हम इसको इस्तेमाल करते हैं खेत में, ताकि प्लांट्स जो हैं बहुत तेज़ी से ग्रो करते हैं। और पुट इन द लीव्स, और पाइल जो है यहाँ पे, पाइल का मतलब होता है a number of things that have been placed on top of each other, यानी uh, बहुत सी चीज़ों को एक दूसरे के ऊपर रखना, यानी जमा करना, that is pile, जमा करना, एक दूसरे पे रख देना, वो पाइल हुआ आपका।
ढेर, पाइल्स यानी ढेर। Put in the leaves garbage and stuff, put in the leaves garbage and stuff, जो भी आपके लीव्स हैं, पत्तियां हैं, गार्बेज कचरा और स्टफ दूसरी चीज़, उन सबको उसमें डालें। गुड फॉर द गार्डन, ये गार्डन के लिए जो है बहुत अच्छा होगा। ही डजेंट अग्री और hang his head in hang his head in shame, वो मुझसे अग्री नहीं होते हैं और ना ही शर्म से अपने सिर को झुकाते हैं। ही सेज, वो कहते हैं, that compost pile is your job at home, यह जो कंपोस्ट पाइल का वर्क है यह तुम्हारा काम है अपने घर पर। जिम इजंट इट, जिम है ना, ये इजंट इट जो है ये क्वेश्चन टैग है। क्वेश्चन टैग जो है एक तरह का क्वेश्चन होता है, लेकिन ये क्वेश्चन जो है ये कंफर्मेशन के लिए होता है। जैसे you are there aren't you, अगर अफर्मेटिव में हो तो निगेटिव में करते हैं। इसके बारे में हम आगे जो है देखेंगे, एक सेपरेट वीडियो बनाएंगे। यस आई से प्राउडली, मैंने गर्व से कहा, which would shock the idea I hate working with compost which I do. और मैंने इसलिए कहा कि उन्हें ऐसा लगे कि मैं कंपोस्ट के काम को करने के लिए कोई भी घृणा महसूस करता हूँ, ऐसा उनको ऐसा न लगे और उनको ये शॉक आइडिया करें। विच आई डू, जो मैं करता हूँ। Mister William says, mister William ने कहा, well don't you take a little more trouble with it, क्या तुम इसके साथ छोटा सा कष्ट नहीं करते हो। Put enough dirt on top of each layer, जो भी तुम लेयर या लेबल बना रहे हो उसके ऊपर कुछ और मिट्टी डालो, कुछ और डर्ट डालो, कुछ और धूल डालो। Then we wouldn't have this noise pollution, तब हमें जो है इससे ज़्यादा नोज पोल्यूशन नहीं होगा। हु आई से मैं कहता हूँ, यू मीन नॉइज पोल्यूशन, आपका मतलब है noise pollution, sound pollution. No he says, नहीं, वह कहते हैं आई मीन, मेरा मतलब है योर कंपोस्ट स्मेल्स अप, तुम्हारा जो खाद है, जो तुम कंपोस्ट बनाते हो वो बहुत स्मेल करता है द होल स्ट्रीट, सारे स्ट्रीट में। वो किस लिए करता है? क्योंकि जो तुम लेयर बनाते हो, डस्ट डालते हो, उस पर अच्छे तरीके से नहीं डालते हो, जिसकी वजह से स्मेल करता है। माई फीलिंग्स आर हर्ट, मेरी फीलिंग्स को, मेरे एहसास को चोट पहुंचती है। But that doesn't stop me, लेकिन यह मुझे नहीं रोक सकती फ्रॉम ट्राइंग अगेन, फिर से कोशिश करने में। I go to collect from Miss Green, मैं मिस ग्रीन से संग्रह करने जाता हूँ। I have to call her Miss Green, मुझे उन्हें मिस ग्रीन कहना पड़ता है। एम एस डॉट, ये एब्रीविएशन है M I double S miss का, जो कुंवारी को बताता है या कम एज को संबोधित करता है।
Because if I I call her Mrs, अगर मैं उन्हें मिसेज कहूँ, शादीशुदा कहूँ, श्रीमती कहूँ, she says she says she doesn't have change to pay me, वो कहती हैं उनके पास कोई भी खुला नहीं है मुझे पे करने के लिए। She is putting her garbage out, वह अपने गार्बेज को बाहर रख रही थी, कचरे को बाहर रख रही थी फॉर द वीकली पिकअप, साप्ताहिक पिकअप के लिए ऑन मंडे, जो मंडे को होता है। पिकअप यहाँ उठाने के लिए, निपटाने के लिए। She goes away on weekends so on Saturday and Sunday, वह वीकेंड पे बाहर रहती हैं संडे और सैटरडे में। We have to look at the big plastic garbage bag, हमें जो है उनके बड़े गार्बेज बैग पे ध्यान रखना होता है उनके ऑन हर लॉन, उनके लॉन में। But I don't say anything about it, लेकिन मैं इसके बारे में कुछ नहीं कहता हूँ। I just look at the garbage, मैं सिर्फ गार्बेज को देखता हूँ, ध्यान से देखता हूँ। She says to me, वह मुझसे कहती हैं, go pick up the gum wrapper you threw on my lawn, जाओ और उठाओ गम। गम यहाँ गूंद, वैसे गम का मतलब होता है, लेकिन गम का मतलब च्युइंगम भी होता है। तो यहाँ पे जो गम है उससे अर्थ हमारा च्युइंगम निकल रहा है जिसे हम खाते हैं। रैपर, रैप से बना, रैप का मतलब होता है लपेटना, कवर करना, और रैपर का मतलब खोल, कवर। तो गम रैपर यानी गम के खोल को you threw, T H R E W, ये थ्रो वर्ब है फेंकना, और इसको थ्रू प्रोनाउंस करते हैं, थ्रू नहीं। थ्रू ऑन माई लॉन, जिसे तुमने मुझ-, मेरे लॉन में फेंका है। लॉन ऐसी जगह को कहते हैं जैसे किसी ज़मीन पे छोटे-छोटे घास होते हैं और उनका इस्तेमाल जो हम बैठने के लिए या खेलने के लिए करते हैं, उसे कहते हैं। Put it in one of the plastic bag, तुम इसे किसी एक प्लास्टिक बैग में रख दो। डिडंट एनीबडी टीच यू, क्या तुम्हें किसी ने नहीं बताया है, सिखाया है। नॉट टू लिटर, इधर उधर नहीं फेंकने को। लिटर मीन्स इधर उधर फेंकना, बिखेरना। और कहीं कहीं आपने देखा होगा नो लिटरिंग भी किसी किसी दीवार पे या किसी जगह पे लिखा होता है। इसका मतलब होता है पब्लिक प्लेस पे छोटे छोटे टुकड़े, जैसे चॉकलेट के टुकड़े, बिस्किट के टुकड़े या उसके रैपर या कैंस को नहीं फेंकना चाहिए, यानी इधर उधर इसे न फैलाएं। आई होल्ड माई टेम्पर, मैं अपने मिजाज को पकड़ता हूँ, काबू पाता हूँ, मैं अपने टेम्परामेंट, अपने स्वभाव पे काबू करता हूँ। And pick up my gum wrapper, और गम रैपर को उठाता हूँ। And put it in a bag, और उसे मैं एक बैग में रखता हूँ। देन शी सेज, तब वह कहती है, and there is a law, एक नियम है, इन दिस टाउन, इस शहर में, about keeping dogs on a leash, कुत्ते को उनके लीश में रखना। लीश कहते हैं चैन को या चमड़े, चमड़े की, चमड़े का जो होता है जो कुत्ते को बांधते हैं, या रस्सी को।
क्यों ऐसा? So why's yours always all over the place. Yours यहाँ, यहाँ जो है जिम के कुत्ते के लिए कहा जा रहा है योर्स, इसलिए क्योंकि तुम्हारा कुत्ता हमेशा हर जगह रहता है। That dog digs up my garden, तुम्हारा कुत्ता जो है मेरे गार्डन को खोद देता है। And messes up my yard, messes मतलब गंदा कर देता है, मेरे यार्ड को गंदा कर देता है। मेस अप मीन्स गंदा करना। एंड लास्ट वीकेंड, और आखिरी वीकेंड में Mister William saw it tear open one of my garbage box, garbage bag. और लास्ट जो है वीकेंड में मिस्टर विलियम ने देखा इसे एक मेरे गार्बेज बैग को फाड़ते हुए। वेल, अच्छा, आई से मैं कहता हूँ, बट आई कांट थिंक, मैं नहीं सोच सकता, ऑफ एनीथिंग, कुछ भी, टू गो विथ, इसके साथ चलने का। देन आई सी, तब मैं देखता हूँ, she is piling newspaper next to her garbage bags, वह अपने गार्बेज बैग के करीब में, पास में न्यूज़पेपर का एक ढेर लगा रही हैं। नेक्स्ट मीन्स जस्ट बगल में, अगले, यानी गार्बेज बैग के बगल में जो है वो न्यूज़पेपर का ढेर लगा रही है। और लिसन मिस ग्रीन, सुनिए मिस ग्रीन, आई से मैं कहता हूँ, save those paper for the school pickup, इस न्यूज़पेपर को आप सेव करें स्कूल पिकअप के लिए। स्कूल पिकअप कहने का यहाँ पे अर्थ है कि कचरा, वैसे कचरा ले जाने वाले जो स्टेशनरी का कचरा लेकर जाते हैं, जैसे स्कूल से रिलेटेड चीज़, जैसे कॉपी हो गया, कल कलम हो गया, उसके बाद इस तरह की जो भी रद्दी चीज़ें हैं, पेपर हो गया, इसको ले जाकर वो रिसाइकिल करते हैं। तो स्कूल पिकअप यानी स्कूल के स्टेशनरी की जो चीज़ें हैं उसको पिकअप करने वाले। And they can be made into new paper, और इसको ये नए पेपर में बना बदल देंगे। सेव एल्यूमिनियम कैंस टू, और एल्यूमिनियम कैन को भी आप सेव करें। कैन बोलते हैं डब्बा, किसी चीज़ के डब्बा को। Like that last school pickup, बिल्कुल उस तरह जिस तरह लास्ट स्कूल पिकअप की तरह। शी आस्क, वह कहती है, when you said you'd come and pick them up, जब तुम कहते हो कि तुम आओगे और इन्हें पिक कर लोगे, but you never showed up, और उसके बाद तुमने खुद को कभी नहीं दिखाया। यहाँ शो अप जो है वर्ब है, फ्रेजल वर्ब है, इसका मतलब होता है टू बिकम विजिबल, यानी दिखाई देना, अपीयर होना, या टू अराइव, कहीं पहुंचना, where you have arrange to meet, जहां आपने मिलने के लिए वादा किया है वहां पहुंचना। शो अप का मतलब ये होता है। It is easier to throw them, यह आसान है फेंक देना, away, throw them away फेंक देना, a few at a time थोड़े से एक समय में, than have a big mess like, like that, than have a big mess एक बहुत बड़ा जो है ढेर, गंदगी का ढेर बन जाए, लाइक that जैसा है। लाइक that मतलब अभी जितना ढेर बन गया है वैसे होने से बेहतर है इसको थोड़े थोड़े करके फेंक देना। I get tired of trying to get Miss Green to do something about ecology. मैं उब गया हूँ मिस ग्रीन को यह बताते हुए कि कुछ वो, अ, ECOLOGY के बारे में करें। I go to Mister Johnson house. अब मैं मिस्टर जॉनसन के घर जाता हूँ। He makes a run for his car. वह अपने कार के लिए दौड़ रहे होते हैं। But I can run faster than he can. लेकिन मैं दौड़ सकता हूँ उनसे तेज। Just trying to get to the post office before it closes. और वो ऐसा इसलिए करते हैं ताकि वो चाहते हैं कि पोस्ट ऑफिस बंद होने से पहले वो वहाँ पहुँच जाएं, कोशिश करते हैं इसके पहुँचने की। He says, वो कहते हैं, हफिंग एंड पफिंग, हाँफते हुए वो ये कहते हैं कि वो इसलिए क्योंकि वो कोशिश कर रहे हैं कि पोस्ट ऑफिस बंद होने से पहले वो वहाँ पहुँच जाएं। You got time, आपने समय पाया है। आई से मैं कहता हूँ, you even got time to walk, आपके पास अभी इतना समय है कि आप, अ, जो है पैदल भी जा सकते हैं। It is only 2 block, यह सिर्फ 2 ब्लॉक पे है। ब्लॉक्स का मतलब ग्रुप ऑफ बिल्डिंग, जैसे ए ब्लॉक अगर हम ले लें तो यहाँ पे कुछ बिल्डिंग हो गई, फिर बी ब्लॉक में कुछ बिल्डिंग हो गई, तो वैसे 2 ब्लॉक के बाद जो है पोस्ट ऑफिस है। You shouldn't take your car when you don't need to, आपको अपनी कार नहीं लेनी चाहिए। You don't need no, uh, need to, आपको इसकी कोई आवश्यकता नहीं पड़ती है। The walk would be good exercise, घूमना टहलना जो है वो एक एक्सरसाइज भी है, एंड सेव ऑन गैस, और गैस को भी बचाएगा, पेट्रोल गैस को, एंड नॉट पॉल्यूट, और पॉल्यूट पॉल्यूशन भी नहीं करेगा। That's ECOLOGY, यह एक ECOLOGY है, ECOLOGY है। दे श्योर आर, वे निश्चित हैं। आई से मैं कहता हूँ, we had a lot about trees and ecology in school, हमारे पास जो है स्कूल में बहुत से पेड़ और ECOLOGY थे। They make the air better and stuff like that, वे जो है हवा को साफ करते हैं और हवा जैसे पदार्थ को। See that tree over there, वहाँ पेड़ को देखो। He says, वह कहते हैं, pointing to where there isn't any tree, इशारा करते हुए उस तरफ इशारा करते हैं जहाँ कोई भी पेड़ नहीं था। I don't see any, uh, tree, I tell him, मैं उन्हें बताता हूँ कि मैं वहाँ कुछ नहीं देखता हूँ, कोई पेड़ नहीं देखता हूँ। ऑफ कोर्स, बिल्कुल नहीं, ऑफ कोर्स नॉट, बिल्कुल नहीं। He says, वो कहते हैं, एंड नो ग्रास इधर, और तुम दोनों साइड में ग्रास भी नहीं देखते हो, घास भी नहीं देखते हो। Because you made a path there taking a shortcut from, uh, Mrs Green's, वो इसलिए क्योंकि तुमने बनाया है एक रास्ता जो तुम्हें शॉर्टकट पहुंचाती है मिस ग्रीन तक, मिसेज ग्रीन तक, सॉरी यहाँ पे मिसेज ग्रीन तक। There was a little tree, वहाँ एक छोटा सा पेड़ था, just starting to get bigger, और वो शुरू हो रहा था बड़ा होना। देयर वहाँ, अनटिल यू किल्ड इट, तब तक जब तक तुमने उसे मार दिया, by trying to jump over it, इसे कोशिश करते हुए, इसे फांदते हुए, इसे कूदते हुए, एवरी डे रोजाना। रिमेंबर याद है? ओह आई से, ओह मैं कहता हूँ। And talking about not driving, और तुम मुझे आ, बताते हो कि ड्राइविंग नहीं करने के लिए, व्हेन यू कैन वॉक, जब तुम टहल सकते हो। You drive your motor bike round and round your backward all summer, और तुम चलाते हो योर मोटर बाइक, अपने गाड़ी को राउंड एंड राउंड, इधर उधर, योर बैकवर्ड बैकयार्ड, अपने घर के पीछे के हाथे में, ऑल समर पूरे गर्मी में। And your snowmobile all winter, और अपने स्नो मोबिल एक गाड़ी है जो बर्फ़ पे चलती है, बर्फ़ पे फिसलने वाली गाड़ी, सारे विंटर में तुम स्नो मोबिल को चलाते हो। इजंट दैट वेस्टिंग पावर, क्या यह एनर्जी को ख़त्म नहीं करता, पावर शक्ति को ख़त्म नहीं करता। एंड मेकिंग नॉइज पोल्यूशन, और नॉइज पोल्यूशन नहीं करता है, noise pollution too, noise pollution भी नहीं करता। But it's fun I say, लेकिन यह खेल है मैं कहता हूँ। Well I enjoy taking the car to the post office he says, हाँ मैं कार से पोस्ट ऑफिस जाने का आनंद लेता हूँ, वह कहते हैं। But now you have made me too late, लेकिन तुमने मुझे बहुत देर कर दी। यहाँ पे हम यू के साथ एपोस्ट्रॉफ और वी ई देखते हैं, यह कंट्रैक्शन फॉर्म है, कंट्रैक्शन इसको कहते हैं जब सब्जेक्ट को हम हेल्पिंग वर्ब से जोड़ते हैं तो उसे शॉर्टन कर देते हैं, लाइक आई एपोस्ट्रॉफ एम, ये आई एम है। He goes in the house looking very mad, वह बहुत उन्मत्त यानी पागल की तरह दिखते हुए गुस्से में घर में जाते हैं। देन आई रिमेंबर, तब मैं याद करता हूँ, ही हैज़न्ट पेड मी, उन्होंने मुझे पे नहीं किया है। But I decide to wait until next Saturday, लेकिन मैं निर्णय लेता हूँ इंतज़ार करने का जब तक अगला शनिवार हो। At least I made him not pollute with his car for once, कम से कम एक बार मैंने उन्हें अपने कार से प्रदूषण नहीं करने दिया। I don't talk to the rest of my route about ecology, मैं बाकी इकोलॉजी इकोलॉजी के बारे में अपनी बाकी यानी शेष जो है रवानगी मैं कहाँ कहाँ गया इसकी बात मैं नहीं करता हूँ। It's very boring work, ये बहुत ही uh, उबाऊ काम है दिस ECOLOGY बिट, ये इकोलॉजी कार्य। But when I get home, जब मैं घर पहुंचता हूँ, आई सी माई मदर, मैं अपने माँ को देखता हूँ using the electric mixer, electric mixer use करते हुए। You should do that with your old egg beater, तुम्हें जो है यह अपने पुराने एग बीटर, बीट मीन्स पीटना और फेंटना मिलाना, जो अंडा फेंटने वाला जो पुराना है उससे ये करना चाहिए आपको। I point out to her, मैं उन्हें कहता हूँ सेव ऑन इलेक्ट्रिसिटी, इलेक्ट्रिसिटी को बचाइए। Women use too many electric thing, औरतें जो होती हैं बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रिक चीज़ों का इस्तेमाल करती हैं। She says in a very cold voice, वो बहुत ही नर्मता से, बहुत ही रूखी रूखी आवाज़ में वो कहती हैं। सो हु वॉचेज, कौन देखता है टीवी ट्वेंटी सेवन आवर्स, सत्ताईस घंटे अ डे अराउंड हेयर, यहाँ पे सत्ताईस घंटे कौन टीवी देखता है। यहाँ सत्ताईस घंटे जो है एक कमेंट है, ये बताता है कि आप होल डे जो है इसमें इन्वॉल्व होते हैं, क्योंकि ट्वेंटी फोर आवर्स की डे होती है, लेकिन यहाँ ट्वेंटी सेवन है, तो ट्वेंटी सेवन रिप्रेजेंट कर रहा है यहाँ पे कि पूरी तरह से इन्वॉल्व होना। और is that the some other kind of electricity, वहाँ पे जो इलेक्ट्रिसिटी इस्तेमाल हो रही है क्या वो दूसरी तरह की इलेक्ट्रिसिटी है। सी वॉट आई मीन, देखिए मेरा क्या मतलब है। Nobody is willing to do anything about ecology, यहाँ पे नो बडी के बाद एपोस्ट्रोफ एस जो आपको इज बता रहा है, ये भी कॉन्ट्रैक्शन फॉर्म है। नो बडी इज विलिंग, किसी की भी इच्छा नहीं है टू डू एनीथिंग, कुछ करने की, अबाउट ECOLOGY, ECOLOGY के बारे में, एक्सेप्ट मी, मेरे सिवाय। एंड नो बडी, और कोई भी नहीं, लिसन्स टू मी, मुझे ध्यान से सुनता है। अब हम वर्ड पावर को देखते हैं। प्रेजेंट, प्रेजेंट एग्जिस्टिंग हैपनिंग, यानी जो अभी हो रहा हो, वर्तमान। Ecology, ecology study of the relationship between living things and environment, environment और सजीव वस्तुओं के बीच का जो संबंध है उसका अध्ययन इकोलॉजी है। बीट, बीट कार्य हुआ, ब्रिंग आउट, मेक आउट प्रकाशित करना, प्रकाश में लाना। कंसर्न, कंसर्न मामला हुआ। प्रीचिंग उपदेश देना, अबाइड बाय पालन करना। प्रिजर्वेशन कीपिंग फ्रॉम डैमेज संरक्षित करना, संरक्षण करना। एटलीस्ट कम से कम। बैक टॉक, बैक टॉक बोलते हैं कुछ ऐसा टॉक जो जिसको आप अच्छा ना मानते हो, जैसे किसी दूसरे के द्वारा ऐसा रिस्पॉन्ड करना जो ये बताता हो कि वो आपकी रेस्पेक्ट नहीं करता, दैट इज बैक टॉक, यानी पीछे पीठ पीछे बात करना। पेपर रूट पेपर मार्ग, कागजी मार्ग, हार्डली शायद ही, स्टफ पदार्थ चीज, इनिंग्स पारी, एज यूजुअल हमेशा की तरह, प्रिटेंड बहाना करना, बैकयार्ड अहाता, स्टक मूवलेस हो जाना, बिल्कुल स्टक हो जाना, चिपक जाना, कंपोस्ट खाद के लिए जो गड्ढा खोद के उसके अंदर हम पत्तियां या ख़राब भोजन ये सब डालते हैं वो कंपोस्ट होता है। पाइल ढेर, हैंग लटकना, स्मेल सूंघना, स्ट्रीट गली को बोलते हैं, वीकेंड छुट्टी का दिन जो वीक के अंदर सैटरडे और संडे होता। लॉन ऐसी जगह जहाँ पे कुछ घास हो जिसका उपयोग हम पार्क और खेलने के लिए करते हों। गम गोंद, लेकिन यहाँ पे चुंगम की तरह इस्तेमाल होगा गम। थ्रू फेंका, लीटर फैलाना, लीश लीश या तो चमड़े की पट्टी हो या चैन हो या रस्सी हो जो कुत्ते के गले में बांधते हैं। मेसअप गंदा करना। कैन, यहाँ पे कैन सकना नहीं है, यहाँ पे कैन जो है वो डिब्बा, जो पेय पदार्थ, कुछ ठंडा पेय पदार्थ होते हैं जो डिब्बे के अंदर पैक होते हैं, तो वो डिब्बा यहाँ इसका मतलब है। शो अप मीन्स दिखाई पड़ना। हफिंग एंड पफिंग हाँफते हुए। ब्लॉक्स खंड को बोलेंगे, एक खंड दो खंड ऐसे। स्नो मोबाइल, स्नो मोबाइल ऐसी गाड़ी जो जो बर्फ पे चलती हो। एंड विलिंग टू इच्छा की और इच्छा होना, लिसन टू ध्यान से सुनना।